हेलो फ्रेंड्स, आप सभी का स्वागत है हमारे यूट्यूब चैनल Be Topper में। फ्रेंड, जैसा कि आप सबको पता है कि हम आपके लिए UPSSSC द्वारा आयोजित Tubewell Operator से संबंधित Test Paper चला रहे हैं और आज हमारा एक मोस्ट इंपॉर्टेंट Topic पे टेस्ट है जो आपका ट्रेड से संबंधित के सिलेबस के का Topic है, जो है विद्युत की मौलिक अवधारणाएँ। आपने देखा होगा सिलेबस, उसमें एक ये Topic मेंशन है, विद्युत की मौलिक अवधारणाओं से संबंधित प्रश्न आने आने वाले हैं और जो जो आपके सिलेबस में Topic है उसमें से तो क्वेश्चन आने ही आने हैं, तो इसलिए जितने Topic आपके सिलेबस में मेंशन है उन्हें बिल्कुल नहीं छोड़ना है, उनके ज़्यादा से ज़्यादा क्वेश्चन देखना है और टेस्ट करना है आपको। तो आज हम लेके आए हैं आपके लिए विद्युत की मौलिक अवधारणाएँ से संबंधित कुछ महत्वपूर्ण प्रश्न और I hope आप ज़्यादा से ज़्यादा क्वेश्चन का आंसर सही देंगे। फ्रेंड, मैं क्वेश्चन पढ़ूंगा और पाँच सेकंड रुकूंगा, उस पाँच सेकंड के बीच में आपको खुद से आंसर चूज़ करके वीडियो के कमेंट बॉक्स में ऑप्शन कमेंट करते जाना है कि इस क्वेश्चन नंबर का ये ऑप्शन सही है। तो फिर चलिए फ्रेंड शुरू करते हैं। जिन लोगों ने अभी तक हमारे प्रीवियस Test Paper नहीं दिए वो हमारे चैनल पर जाकर प्रीवियस Test Paper दे सकते हैं और जिन लोगों ने अभी तक चैनल को Subscribe नहीं किया हमारे चैनल को Subscribe कर लें और बेल आइकन को भी प्रेस कर लें ताकि हमारी जो डेली टेस्ट सीरीज़ की वीडियो आती है वो आपको मिलती रहे। चलिए शुरू करते हैं। पहला क्वेश्चन हमारा विद्युत से संबंधित प्रश्न नंबर एक, किसी परिपथ में एक बिंदु पर मिलने वाली धाराओं का बीजीय योग होता है। ऑप्शन है अनंत, ऑप्शन बी शून्य, ऑप्शन सी शून्य व अनंत के बीच, ऑप्शन डी इनमें से कोई नहीं। और फ्रेंड्स ये जो छोटा बा आ बा सा दा ऐसे ऑप्शन हैं, इनको ना मान के आप ए बी सी डी में आंसर देना तो ज़्यादा इजी रहेगा और मुझे भी पढ़ने में आसानी और समझने में आसानी होगी। क्वेश्चन नंबर डालना और A B C D option अपना देना। तो जल्दी जल्दी इस क्वेश्चन का आंसर कमेंट बॉक्स में कमेंट कर दीजिए हमें, और हमें भी बता रहे हैं आपको क्या आंसर सही होगा इसका। चलिए एक नंबर का जो राइट आंसर होगा होगा ऑप्शन नंबर बी शून्य होगा। किसी परिपथ में एक बिंदु पर मिलने वाली धाराओं का बीजीय योग सूत्र शून्य होगा। जब एक परिपथ में जब दो धाराएं मिलती हैं आपस में तो उनका एक उस पॉइंट में पर्टिकुलर पॉइंट पे धाराओं का बीजीय योग शून्य हो जाएगा वहाँ पर। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। क्वेश्चन नंबर दो है, एक चालक का प्रतिरोध 440 ओम है, यदि इसे 110 वोल्ट के स्रोत से जोड़ा जाए तो कितनी धारा प्रवाहित होगी। नाइन्थ और टेंथ लेवल का क्वेश्चन है, बहुत इजी क्वेश्चन है, ठीक है, इसको आपको लगाना है। मैं वीडियो को पॉज कर लिया कीजिए और एक छोटे मोटे क्वेश्चन आ भी सकते हैं वहाँ पर, इसीलिए मैंने इस टेस्ट में एक दो न्यूमेरिकल टाइप के बहुत इजी क्वेश्चन डाले हैं जो बस एक ही फॉर्मूले पे आपका आंसर आ जाएगा। तो बहुत ईजी क्वेश्चन है, आप लोग लगाइए इसको, मैं आंसर आपको बता रहा हूँ थोड़ी देर में, और जल्दी से हमें कमेंट कीजिए कि क्या आंसर आएगा इसका।
तो दो नंबर का जो राइट आंसर होगा फ्रेंड वो होगा आपका option number B, zero point two five ampere आएगा यहाँ पर। अगर इसका फॉर्मूला आपको नहीं पता होगा तो हमें कमेंट सेक्शन में इस क्वेश्चन का नंबर बता देना, जिस क्वेश्चन का भी नहीं आएगा फॉर्मूला नहीं पता होगा मैं आपको फॉर्मूला प्रोवाइड कर दूंगा आपको कमेंट सेक्शन में। तो हमें कमेंट कर दीजिएगा सर इसका फॉर्मूला बता दीजिए या हमें नहीं आया इसका एक्सप्लेन कर दीजिए, तो हम एक्सप्लेन कर देंगे वहाँ पे आपको। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं, आंसर देते ही आइएगा कमेंट बॉक्स में। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर तीन, किलोवाट घंटा के डब्ल्यू एच से इंडिकेट करते हैं इसको शॉर्ट फॉर्म में, मात्रक है। किलोवाट घंटा का क्या मात्रक है? ऑप्शन नंबर ए ऊर्जा का, ऑप्शन नंबर बी शक्ति का, ऑप्शन नंबर सी विद्युत आवेश का, ऑप्शन नंबर डी विद्युत धारा का। किलोवाट किसका मात्रक है? जल्दी से, बहुत इजी क्वेश्चन है, जल्दी से कमेंट कीजिए आंसर इसका। तीस नंबर का क्वेश्चन कौन सा आंसर सही होगा? क्वेश्चन नंबर थ्री का जो राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर ए होगा, ऊर्जा का। किलोवाट ऊर्जा का मात्रक होता है किलोवाट घंटा। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा चार नंबर क्वेश्चन, फैरे फैराडे का नियम किस प्रक्रिया से संबंधित है? ऑप्शन नंबर ए विद्युत विद्युत प्रघटन, बी तापमान एवं दाब, सी गैसों की अभिक्रिया, डी गैसों की दाब। जल्दी से चार नंबर क्वेश्चन का राइट आंसर कमेंट बॉक्स में कमेंट कीजिए हमें। क्वेश्चन नंबर चार का जो राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर ए विद्युत अपघटन सही है यहाँ पर। नेक्स्ट है पांच नंबर क्वेश्चन, विद्युत प्रेस या इलेक्ट्रिकल आयरन में नाइक्रोम नाइक्रोन का तार किसकी प्लेट के ऊपर लिपटा रहता है? ऑप्शन नंबर ए मिट्टी, ऑप्शन नंबर बी अभ्रक, ऑप्शन नंबर सी सीसा, ऑप्शन नंबर डी चांदी। जल्दी से पांच नंबर क्वेश्चन का राइट आंसर कमेंट बॉक्स में कमेंट कीजिए हमें। पांच नंबर का जो राइट आंसर होगा वो होगा ऑप्शन नंबर बी अभ्रक के ऊपर लिपटा रहता है। वहाँ पर डायरेक्ट जो लोहे की प्लेट लगी रहती है प्रेस में उस पर नहीं होता है, उसके ऊपर एक अभ्रक का परत लगा होता है बहुत पतला सा, उसके ऊपर तार लिपेटा जाता है उसका। नेक्स्ट क्वेश्चन है छः नंबर क्वेश्चन, यदि सौ वाट का एक बल्ब प्रतिदिन पाँच घंटे जलाया जाता है तो तीस दिन में पचास पैसे प्रति यूनिट की दर से कितना खर्चा लगेगा? वीडियो को पॉज कीजिए और खुद से सॉल्व करने की कोशिश कीजिए। चलिए मैं इसको समझा दे रहा हूँ। फिलहाल यहाँ पे जो इसका पेन है वो चल आ, यूज़ नहीं हो पा रहा है मुझसे सही से, इसलिए मैं आपको स्क्रीन पे नहीं समझा पा रहा हूँ। बट हाँ, मैं इसको एग्जैक्ट आपको फॉर्मूले पे अप्लाई करके बता दूंगा। आप अगर कॉपी पेन लेके बैठे हो तो मैं जैसे कहते जा रहा हूँ वैसे आप करिए, सॉल्व हो जाएगा। देखिए यहाँ पर इसका जो फॉर्मूला लगेगा वो लगेगा आपका, मैं बता रहा हूँ, अगर कॉपी पेन ना हो तो ले लीजिए। इसका फॉर्मूला होता है वाट गुणे समय गुणे रुपया गुणे दिन बटे नीचे लाइन कीजिएगा बटे एक हज़ार, ठीक है। क्या बोला फार्मूला? फार्मूला यहाँ पर अप्लाई होगा वाट गुणे समय गुणे रुपया गुणे दिन बटे एक हज़ार। अब ये हो गया फार्मूला, ठीक है आपका। अब यहाँ पर इसी फार्मूले पे जो क्वेश्चन दिया है वही उसी को अप्लाई कर दिए। यहाँ पर वाट की जगह पे आ जाएगा आपका सौ, सौ वाट दिया गया है ना यहाँ पर, तो आप यहाँ पर सौ रख देंगे उसके वाट के जगह पे सौ हो जाएगा। उसके बाद एक बल्ब प्रतिदिन, ठीक है, तो समय दिया गया है पाँच घंटे, ठीक है, समय दिया गया है यहाँ पर, तो समय की जगह पर पाँच लिख दीजिएगा आप। उसके बाद गुणे रुपया है और रुपये की जगह पर दिया गया है दस दिन पचास पैसे, तो प-, जो रुपये की जगह पर आप पचास पैसे कर दीजिएगा यहाँ पर, ठीक है। और दिन दिया गया है तीस दिन, तो अब आपका हो जाएगा सौ गुणे, आप फॉर्मूले पर ही रखिएगा, सौ गुणे पाँच गुणे पचास गुणे तीस। अब सौ जो हो गया ये होगा वाट, पाँच जो हुआ आपका वो समय पे आया, पचास पैसा रुपया में आ गया, ठीक है, और दिन दिया गया था तीस बटे एक हज़ार कर दीजिए इसको। अब यहाँ पर नीचे एक हज़ार से गुणा सौ कर देना पड़ेगा, गुणे सौ। अब क्यों कर रहे हैं यहाँ पर मैं बता रहा हूँ, सौ इसलिए कर रहे हैं क्योंकि यहाँ पर जो रुपया बताया गया है फॉर्मूले में जो है वो रुपये में है, ठीक है, और लेकिन यहाँ पे रुपये की में है जो है पैसा में बताया गया है, ठीक है, पचास पैसा, तो आंसर भी पैसे में ही निकालना पड़ेगा, कितना दर पैसा ही तो निकालना है, कितना दर खर्चा लगेगा। तो इसीलिए अगर रुपये में हम रुपये वहाँ रखा गया है तो पचास रुपये नहीं रखा गया, पचास पैसा रखा गया और है वहाँ पर रुपया, तो इसलिए उसको नीचे हम एक हज़ार को गुणे सौ से कर देंगे गुणा एक हज़ार को, तो आंसर हमारा पैसे में आ जाएगा, ठीक है। I hope समझ गए होंगे। तो फार्मूले पे आप रख दीजिएगा सौ गुणे पाँच गुणे पचास गुणे तीस बटे एक हज़ार गुणे सौ, ठीक है। उसके बाद में आप हल कर लीजिएगा, आंसर आपका आ जाएगा। और जो आंसर आएगा हम बता दे रहे हैं आपको, छः नंबर का जो राइट आंसर आएगा वो होगा आपका ऑप्शन नंबर सी, सात रुपये पचास पैसा आपका राइट आंसर आएगा। अगर ना लगा पाएंगे तो आप क्वेश्चन नंबर कमेंट कर दीजिएगा, मैं उसको सोल्यूशन आपको दे दूंगा कमेंट बॉक्स में। I hope आप समझ गए होंगे। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। सात नंबर क्वेश्चन है, जो ठोस उच्च ताप पर विद्युत का वहन करते हैं परंतु न्यून न्यून ताप नहीं, वे कहलाते हैं। क्वेश्चन फिर से पढ़िएगा, जो ठोस उच्च ताप पर विद्युत का वहन करते हैं परंतु न्यूनतम न्यूनतम न्यून ताप पर नहीं करते हैं, वे क्या कहलाते हैं, यहाँ पर पूछ रहा है। क्वेश्चन ऑप्शन नंबर है, ऑप्शन ए अतिचालक, ऑप्शन बी धात्विक चालक, ऑप्शन सी अर्धचालक, ऑप्शन डी विद्युत रोधी। सात नंबर का राइट आंसर क्या होगा फ्रेंड, कमेंट बॉक्स में कमेंट करते जाइएगा हमें। सारे मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन हैं और इसका पार्ट टू भी हम लेकर आएंगे। इसमें बीस क्वेश्चन डिस्कस कर रहे हैं, पार्ट टू में भी बीस क्वेश्चन डिस्कस करेंगे, चालीस क्वेश्चन टोटल डिस्कस करेंगे हम। चलिए सात नंबर का जो राइट आंसर होगा फ्रेंड वो होगा आपका ऑप्शन नंबर सी, अर्धचालक होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, आठ नंबर, घरों में लगे पंखे बल्ब आदि लगे होते हैं। ऑप्शन नंबर ए श्रेणी क्रम में, ऑप्शन नंबर बी समांतर क्रम में, ऑप्शन नंबर सी मिश्रित क्रम में, ऑप्शन नंबर डी किसी भी क्रम में। क्या होगा राइट आंसर आठ नंबर का? घरों में जो पंखे लगे होते हैं, बल्ब आदि लगे होते हैं, वो किस क्रम में लगे होते हैं? श्रेणी क्रम में लगे होते हैं, समांतर क्रम में लगे होते हैं, मिश्रित क्रम में या किसी भी क्रम में? जल्दी से आठ नंबर का राइट आंसर कमेंट बॉक्स में कमेंट कीजिए हमें। चलिए आंसर बताते हैं। आठ नंबर का जो राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर बी, वो होते हैं समांतर क्रम में। नेक्स्ट है नौ नंबर क्वेश्चन, ट्यूबलाइट में व्यय ऊर्जा का लगभग कितना भाग प्रकाश में परिवर्तित होता है? ऑप्शन ए तीस से चालीस प्रतिशत, ऑप्शन बी चालीस से पचास प्रतिशत, ऑप्शन सी पचास से साठ प्रतिशत, ऑप्शन डी साठ से सत्तर प्रतिशत। I hope आप सभी ने कमेंट कर दिया होगा नौ नंबर का राइट आंसर। क्वेश्चन नंबर नौ का जो राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर डी सही होगा, साठ से सत्तर प्रतिशत व्यय होता है यहाँ पर ऊर्जा। नेक्स्ट क्वेश्चन है दस नंबर, लोहे के ऊपर जिंक की परत चढ़ाने को क्या कहते हैं? Option A galvanization, option B electroplating, option C आयनन, ऑप्शन डी इनमें से कोई नहीं। दस नंबर का राइट आंसर जो आपको लग रहा है जल्दी से कमेंट बॉक्स में कमेंट कीजिए ताकि हमें पता चलता रहे कि कितने बच्चों ने सही आंसर किया है। दस नंबर का जो राइट आंसर फ्रेंड होगा वो ऑप्शन, ऑप्शन नंबर ए होगा, गैल्वेनाइजेशन कहते हैं उसे, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है ग्यारह नंबर क्वेश्चन, तड़ित चालक का आविष्कार किसने किया? Option number A Graham Bell ने, ऑप्शन बी बेंजामिन फ्रैंकलिन ने, ऑप्शन सी आइंस्टीन ने, ऑप्शन डी लॉर्ड लिस्टर ने। जल्दी जल्दी कमेंट कीजिए ग्यारह नंबर का राइट आंसर क्या होगा। चलिए ग्यारह का जो राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर बी बेंजाम, बेंजामिन फ्रैंकलिन ने। नेक्स्ट क्वेश्चन है बारह नंबर, आपस में जुड़ी दो आवेशित वस्तुओं के बीच विद्युत धारा नहीं बहती यदि वे होती हैं। ऑप्शन ए समान आवेश पर, ऑप्शन बी समान धारिता पर, ऑप्शन सी समान विभव पर, ऑप्शन डी समान प्रतिरोध पर। कौन सा राइट आंसर होगा बारह नंबर क्वेश्चन का? जल्दी जल्दी कमेंट कीजिए कमेंट बॉक्स में। बहुत कम वक्त लगाया कीजिए इन सारे क्वेश्चन में, क्योंकि बाकी के समय बचा के आपको जो रीजनिंग और मैथ के क्वेश्चन आएंगे उनमें आपको इन्वेस्ट करना है सारे टाइम, जितने ज़्यादा बचा सके इन सारे क्वेश्चंस में। चलिए बारह नंबर क्वेश्चन का जो राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर सी सही होगा इसका, समान विभव पर।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, और फ्रेंड एक बात और बता दें, आप लोगों का एडमिट कार्ड आ गया है, जिन लोगों ने डाउनलोड किया हो वो जाके वेबसाइट पे डाउनलोड कर सकते हैं, ऑफिशियल वेबसाइट पे भी कर सकते हैं और सरकारी रिजल्ट डॉट कॉम पे भी जाके वहाँ से आप Tubewell Operator का एडमिट कार्ड डाउनलोड कर सकते हैं। ऑफिशियली रिलीज हो गया है, सभी लोग डाउनलोड कर सकते हैं उसको। तो जल्दी जल्दी डाउनलोड कर लीजिए, कोई अगर दिक्कत आए तो हमें कमेंट बॉक्स में कमेंट कीजिएगा, हम उसका सोल्यूशन आपको प्रोवाइड कर देंगे जल्द से जल्द। चलिए तेरह नंबर क्वेश्चन है, यदि सौ वाट वाले दस बल्ब प्रतिदिन एक घंटा जलते हैं तो प्रतिदिन विद्युत ऊर्जा के उपयोग का मान होगा। अब यहाँ पर छोटा सा न्यूमेरिकल है, बहुत इजी क्वेश्चन है, आप लोग लगा सकते हैं, वीडियो को पॉज कीजिए और सॉल्व करने की कोशिश कीजिए। फिलहाल मैं इसको समझा दे रहा हूँ, जैसे अगला क्वेश्चन मैंने समझाया था उसी तरीके समझा दूंगा। आप कॉपी पेन अगर लेके बैठे हो तो जैसे मैं कह रहा हूँ वही फॉर्मूला अप्लाई कीजिए और सॉल्व कीजिए, आंसर आ जाएगा। चलिए यहाँ पे जो फॉर्मूला लगेगा इस क्वेश्चन में, तेरह नंबर क्वेश्चन में दिया गया है, यदि सौ वाट वाले दस बल्ब प्रतिदिन एक घंटा जलते हैं तो प्रतिदिन विद्युत ऊर्जा के उपयोग का मान क्या होगा। ठीक है, यही बताना है आपको। इसका जो फॉर्मूला होता है वो होता है यूनिट बराबर, लिख लीजिए, लिखिए कॉपी पे, यूनिट बराबर वॉट गुणे समय गुणे बल्बों की संख्या, ठीक है, अपान सौ। चलिए फिर से रिपीट कर दे रहे हैं, you, unit बराबर वॉट गुणे समय गुणे बल्बों की संख्या बटे सौ। ठीक है, ये फॉर्मूला हो गया आपका। अब फॉर्मूले पर चलिए क्वेश्चन रखते हैं। यहाँ पर वॉट जो दिया गया है सौ वॉट, तो वॉट की जगह पर रख दीजिए सौ, और समय जो दिया है वो प्रतिदिन एक घंटा, एक रख दीजिए समय की जगह पर। उसके बाद बल्बों की संख्या दस दिया गया है तो बल्बों की संख्या की जगह पर दस रख दीजिए और बटा सौ है ऑलरेडी। अब इसको सॉल्व कर लीजिए। अब इसको आप सब सॉल्व करेंगे तो आपका आएगा आंसर एक यूनिट आएगा, यानी ऑप्शन नंबर ए आएगा राइट आंसर। I hope सभी लोगों ने लगा लिया होगा। जिन लोगों को कोई प्रॉब्लम आ रही हो तो वो बताएगा कमेंट में, हम उसको फिर से समझा देंगे इसको। और वीडियो को पॉज करके आराम से समझ लीजिएगा क्या क्या मैंने फॉर्मूला बताया, कैसे रखना है, आ जाएगा आपका आंसर। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं, चौदह नंबर क्वेश्चन। और ये फ्रेंड तेरह नंबर क्वेश्चन का राइट आंसर जरूर बताना कि आप लोगों का आया कि नहीं आया, ठीक है, और समझे कि नहीं समझे हमारे फॉर्मूले को जो हमने बताया है। चौदह नंबर क्वेश्चन है, आमतौर पर सुरक्षा फ्यूज लगाने के लिए प्रयोग होने वाली तार किस पदार्थ की बनी होती है? Option A tin, option B सीसा, option C nickel, option D tin और सीसे की एक मिश्र धातु होती है। चौदह नंबर का राइट आंसर जो आपको लग रहा हो जल्दी से कमेंट बॉक्स में कमेंट कीजिए, उसके बाद में हम आपको आंसर बता रहे हैं। चलिए चौदह का जो राइट आंसर फ्रेंड होगा ऑप्शन नंबर डी सही होगा, टिन और सीसे की एक मिश्रित धातु होती है, मिश्र धातु। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। पंद्रह नंबर क्वेश्चन है हमारा, टेलीविजन के रिमोट कंट्रोल में प्रयुक्त विद्युत चुंबकीय तरंगें किस कैसी होती हैं? Option A radio wave, option B अवरक्त, option C microwave, option D पराबैंगनी।
जल्दी से कमेंट कीजिए पंद्रह नंबर का राइट आंसर क्या होगा। कमेंट करते रहिएगा फ्रेंड, हर क्वेश्चन का कमेंट कीजिएगा और इससे आगे जो वीडियो अपलोड कर देगा उसमें भी ऐसा ही किया कीजिए आप। पंद्रह नंबर का जो राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर बी अवरक्त होता है, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है सोलह नंबर, एक कृत्रिम उपग्रह में विद्युत ऊर्जा का स्रोत है। ऑप्शन ए लघु नाभिकीय reactor, option B dynamo, option C thermopile, option D सौर बैटरी। सोलह का कौन सा राइट आंसर सही होगा, जल्दी से कमेंट बॉक्स में कमेंट करिए आप लोग। सोलह नंबर का जो राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर डी सही होगा, इसका सौर बैटरी होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है अट्ठारह नंबर, शुष्क सेल से शुष्क सेल में जो ऊर्जा संग्रहित रहती है वह है ऑप्शन ए वैद्युत ऊर्जा, ऑप्शन बी रासायनिक ऊर्जा, ऑप्शन सी उष्मीय ऊर्जा, ऑप्शन डी इनमें से कोई नहीं। जल्दी से फटाक से कमेंट बॉक्स में कमेंट कीजिए राइट अट्ठारह नंबर का राइट आंसर क्या होगा। अट्ठारह का जो राइट आंसर फ्रेंड होगा वो होगा ऑप्शन नंबर बी रासायनिक ऊर्जा। नेक्स्ट क्वेश्चन है उन्नीस नंबर, अमीटर में क्या मापा जाता है? अमीटर जो उपकरण है उससे क्या मापा जाता है? ऑप्शन नंबर ए विद्युत धारा मापी जाती है, ऑप्शन बी विभवांतर, ऑप्शन सी उच्च चाल, ऑप्शन डी वायु की चाल। क्या मापा जाता है अमीटर के द्वारा? जल्दी से कमेंट बॉक्स में कमेंट कीजिए उन्नीस नंबर का राइट आंसर क्या होगा। फ्रेंड्स उन्नीस का राइट राइट आंसर जो होगा होगा विद्युत धारा मापा जाता है मीटर के द्वारा। नेक्स्ट क्वेश्चन है बीस नंबर और इस टेस्ट का लास्ट क्वेश्चन है इस पार्ट का, बिजली की खपत का बिल किसके मापन पर आधारित होता है? ऑप्शन नंबर वन वो वाटेज, वोल्टेज, ओम, एम्पियर। तो इसको सही क्रम में आपको या जो आपका सही आंसर लग रहा है चार ऑप्शन में उसको आपको बताना है। ऑप्शन नंबर ए है केवल एक, ऑप्शन नंबर बी ए एक व दो दोनों, ऑप्शन सी एक दो और तीन, ऑप्शन डी एक और चार। कौन सा सही होगा यहाँ पर जल्दी से बताइए। चलिए क्वेश्चन नंबर बीस का जो राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर ए सही होगा, केवल एक, यानी वोल्टेज, वो wattage, sorry wattage. So friend ये थे बीस क्वेश्चन और बाकी के बीस क्वेश्चन मैं पार्ट सेकंड में अपलोड करूंगा और अगर आप कहिएगा तो कल आपको मिल जाएगी सुबह वाली वीडियो में इसका पार्ट सेकंड। अगर वीडियो पसंद आई है फ्रेंड तो वीडियो को लाइक शेयर करना बिल्कुल ना भूलें और हमें भी इस क्वेश्चन में आपको कितने क्वेश्चन आपके सही गए ये भी हमें कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताना और कौन से क्वेश्चन आपको समझ में नहीं है तो उसको भी बताना, मैं आपको एक्सप्लेन कर दूंगा। और जिन लोगों ने अभी तक चैनल को Subscribe नहीं किया हो हमारे चैनल को Subscribe कर लें और बेल आइकन को भी प्रेस कर लें ताकि हमारी डेली की टेस्ट सीरीज की नोटिफिकेशन आपको मिलती रहे। तो चलिए फ्रेंड, जिन लोगों ने बाकी के टेस्ट सीरीज आज के दो टेस्ट सीरीज मैंने अपलोड किया था समान हिंदी का और एक और सुबह ट्रेड से संबंधित Topic का आया था टेस्ट, जिन लोगों ने ना दिया वो रात में दे दें क्योंकि सुबह नया आएगा और एक भी टेस्ट आप ना छोड़ें, सारे इंपॉर्टेंट Topic पे हम टेस्ट दे रहे हैं कर रहे हैं। चलिए फ्रेंड मिलते हैं कल नेक्स्ट वीडियो।